हेलो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर सकते हैं। साथ ही नई नोटिफिकेशन पाने के लिए आप बेल आइकन को भी दबा सकते हैं। हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे इंतकाल के बारे में। इंतकाल वो प्रोसेस है जिसे हम Dakhil kharij भी कहते हैं। इंतकाल या Dakhil kharij का मेन मोटिव होता है रेवेन्यू रिकॉर्ड में ओनर्स के नाम को सब्सटीट्यूट करना या उनको किसी और नाम के साथ तब्दील करना। तो फ्रेंड्स, इंतकाल हमारे सामने प्रैक्टिकली एक इंतकाल की कॉपी रखी हुई है। इस इंतकाल की कॉपी में सबसे पहले जो चीज होती है वो इंतकाल का नंबर। इंतकाल का नंबर सबसे पहला कॉलम होता है, जो इस इंतकाल का नंबर 610 है और किस खाता या जमाबंदी से रिलेटेड है ये कॉलम नंबर 2 होता है। कॉलम नंबर 3 में ये बताया जाता है कि भाई ये जमीन जिसका इंतकाल होना है, Dakhil kharij होना है, वो किस तरफ की है, किस एरिया की है। उसके बाद जो नेक्स्ट कॉलम है वो पुराने मालिकों की लिस्ट है। जितने भी ये मालिक हैं ये इंतकाल से पहले के मालिक हैं और ये जो मालिक हैं वो इंतकाल के बाद मालिक बन जाएंगे। तो उसके बाद जो नेक्स्ट कॉलम आता है उसमें जो जमीन के कब्जे के बारे में कि भाई मालिकों का ही कब्जा ही जमीन पे है और अब जो नए मालिक हैं वो ही इसको खुद काश्त करेंगे, मतलब कि उनका कब्जा रहेगा। उसके बाद जो है लैंड की डिटेल आती है कि कौन सा किला नंबर और किसका कितना रकबा। इसी तरह से यहाँ पे भी कौन सा किला नंबर, किसका कितना रकबा। और जो इंतकाल दर्ज होता है वो इंतकाल फिर मंजूर होता है असिस्टेंट कलेक्टर सेकंड ग्रेड यानी कि तहसीलदार से। जी हाँ फ्रेंड्स, तहसीलदार का बाकायदा ऑर्डर भी होता है, वाका हसब सूरत जदीद मंजूर है, और ये तहसीलदार साहब अब उसको साइन कर देते हैं, मंजूर कर देते हैं। इसी तरह से जब भी कोई आ, सेल परचेज होता है तो यहाँ पे बै बोलते हैं, ही, आ, कोई गिफ्ट डीड होती है तो हिबा लिखा आता है, और कोई अगर ट्रांसफर डीड होती है तो वो तबादलानामा हो जाता है। उसके बाद ये जो कैफियत का खाना यहाँ पे है, इसमें डिटेल एंट्री होती है कि भाई किस कोर्ट के ऑर्डर से या किस डॉक्यूमेंट से ये जो इंतकाल है ये इफेक्ट में आएगा आगे, किस डॉक्यूमेंट या किस डिक्री के थ्रू इन ओनर्स की जमीन इन ओनर्स को चली जानी है। तो फ्रेंड्स, इन, जो आप इंतकाल की जो फीस होती है वो भी यहाँ पे लिखी होती है, क्योंकि इंतकाल की फीस बहुत ही ज़्यादा चार्ज करते हैं जो लीगली बहुत कम होती है। तो इंतकाल की जो मंजूर की तारीख है वो यहाँ लिखी होती है। तो इंतकाल में इससे ज़्यादा कोई डिटेल नहीं होती और आपको अब पता है कि भाई इंतकाल में कहाँ पे क्या होता है।